गुड मॉर्निंग बेटा, कैसे हो प्यारे बच्चों? आज हम हिंदी पढ़ेंगे हिंदी वर्णमाला 52 वर्णों से मिलकर बनी है उच्चारन के आधार पर वर्णमाला को दो भागों में पांटा के है पहला भाग है स्वर, दूसरा भाग है व्यंटन आज हम स्वर के बारे में पढ़ेंगे स्वर, जिन वर्णों के उच्चारन के समय में आवाज सवतंतर रूप से बहार निकलती है उन्हें स्वर कहा जाता है अब हम स्वर पढ़ेंगे चोटा अ, अनार बड़ा अ, आम चोटी इ, इमली बड़ी इ, इक चोटा अ, उल्लू बड़ा अ, उन री, रिशी चोटी इ, एडी बड़ी इ, आनक चोटा अ, ओखली बड़ा अ, औरत अंग से, अंगूर अहां, खाली इससे आप बार-बार दोहराए तांकि आपको इसे पढ़ने और लिखने में आसानी हो थैंक यू बेटा